हिमांक का आउनमन अर्थात डिफ्रेशन और फ्रीजिंग पॉइंट क्या है तो चलिए इससे जानते हैं तो किसी विलियन का हिमांक वह ताप है जिस पर द्रव तथा थोस साम्में आवस्था में रहते हैं और द्रव का वास्पदाब थोस के वास्पदाब के बराबर हो जात तो यहां पर हिमांक जो है वी लायक का वह है टी एफ नौट फिर जब वी लायक में वी लिया मिला दिये तो वीलियन बनने के बाद इसको जब ठंडा किये तो इसका यह यह ठोस के वास्पदाब के बराबर हो जाता है और इन दोनों के बीच जो टेंपरेचर में जो अंतर लायक मिलते हैं आगली वीडियो के साथ